लखनाओ के SSP का कहना था कि जो भी प्रदर्शनकारी कानून को हाथ में ले रहे हैं उन्हें हमने गिरफतार किया है जो कानूनी कारवाई करनी चाहिए वो कानूनी कारवाई की गई है तो ये समझे ये आप लोग बार-बार R9 TV आपसे अपील कर रहा है कि आप समझे कि आपक तरीका क्या हो ये आपको मालूम होना चाहिए ये 6 अलग अलग तस्वीर इस वक्त हम आपको TV स्क्रीन में दिखा रहा है देखिए पुलिस चौकी तक को आग लगा दी गई है ये किस तरीके का विरोध प्रदर्शन है और क्या इसे बरदाश्त किया जाएगा गाड़िया जलाई गई है रोडवेज की बसे जलाई गई है प्राइवेट वेकिल्स में आग लगाई गई है मीडिया पर हमला किया गया है ओवी वैन में आग लगा दी गई है पत्थर बाजी की गई है पुलिस कर्मियों के उपर अब जब आप पत्थर बाजी कर रहे हैं तो कैसे सोच ले रहे हैं देखिए हर जगा सीसी टीवी कैमरे लगे हुए सीसी टीवी कैमरे में भी अगर आपकी तस्वीर आती आप कानून हाथ मिलेंगे तो उपद्रव्यों की पहचान करकर उन पर कारवाई की जाएगी तमाम पॉलिटिकल रियाक्शन इस बीच आ रहे हैं क्या के प्रतिरिधियों का वो भी आपको सुनवाते हैं कि समाजवादी पहाटी आज अपना प्रदर्शन कर देए महंगाई को लेके कई तरह की चीजों लेके कितना सही मानते हैं वो महंगाई का नहीं वह उनका क्योल बनावटी एक धरना है मुखलूब से वहाँ सी ए और इमर आधार बनाना चाहते हैं जन्ता उनको अब आधार हिन कर चुकी है तो आधार हिनी रहेंगे उनके धरने का कोई मतलब नहीं है दगातार इतने धरना परदर्शन चला है चलता रहेगा क्योंकि यह सरकार जो है समाम जन्ता की समस्ताओं पर आख बंद करके देश को बर्बा आधार शाही चला रहे है ताना चाही के घृचिया बचाने के लिए जमूर्यत बचाने के लिए है आज उत्तर पर देश देश के अंदर जो है भाज़पा सरकारों के ख़ाफ जन्होंने जद्डा के मुझ्दों से घान अटा के अब नागरिक्ता बिल लाके उन्हों ने समाज में जिस तरह नफरत फैलाने का काम किया है आज पूरा देश और परदेश करा है। करने के लिए कॉंग्रेस पार्टी ने हमेशा संकल्बद है और हम संघर्ष करेंगे इस सम्मिधान को बचाने के लिए।